आप Exam tour देख रहे हैं, यहाँ पे देखिएगा एक आवश्यक सूचना है। क्या लिखा गया है? Bihar state power holding company limited, यानी कि BSPHCL वाला है मैटर, उस पर बातचीत करेंगे। यहाँ पे जस्ट देखिएगा आज का पेपर है। बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि आवेदन करने की तिथि एक बारह दो हजार चौबीस से सॉरी ग्यारह, एक ग्यारह दो हजार चौबीस से पंद्रह ग्यारह दो हजार चौबीस तक है। तो ये आपका नहीं है, ये दूसरे लोगों के लिए है जो ऑलरेडी जॉब में है, जो बीस, वो bihar पावर होल्डिंग में जॉब करते हैं उनके लिए है। और ये सभी के लिए नहीं है। देखिएगा यहाँ पे जो सी डब्ल्यू जे सी नंबर वहां पे हुआ था उसके तहत ये बहाली दी गई है और ऐसे लोगों के लिए ये निकाली गई है जो पहले से जॉब में है। आप यदि इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आपके लिए कल लास्ट डेट होगा, यानी वैसे विद्यार्थी जो फ्रेशर विद्यार्थी हैं उनके लिए कल लास्ट डेट होगा। यहां पे देखिएगा बिजली कंपनी में यहां पे 533 पदों पर आंतरिक बहाली, ये आंतरिक बहाली वाला मामला है, यानी कि वह कोर्ट से जो आदेश मिला है वो बहाली है। इस पर मैं वीडियो पहले ही बना चुका हूं, लेकिन बहुत सारे लोग कंफ्यूजन चल रहे थे, बहुत सारे लोग कॉल कर रहे थे कि क्या सर ये फिर उसमें ऐड होगी। नहीं, ये आपका इतना जो 533 है ये इनके लिए है। अब आइए आपके लिए जो 4016 पद है वह आपके लिए है और कल इसका आवेदन का तिथि लास्ट डेट है। तो बिजली कंपनी में 4016 पदों पर नियमित बहाली को लेकर ऑनलाइन आवेदन 15 अक्टूबर तक लिया जाएगा। आवेदन का लिंक सब कुछ आपको मालूम है, हर चीज जानते हैं। बहुत सारे लोग ये कंफ्यूजन में हैं कि सर हम चार पद के लिए भर रहे हैं तो चारों के लिए पंद्रह पंद्रह सौ रुपया छह हजार लग जा रहा है। बहुत सारे लोग तो इसको एक बार संज्ञान लेना चाहिए। कई बार हम लोग इस पर आवाज भी उठाए, लेकिन अभी तक आयोग की तरफ से कोई उस तरह का बात नहीं कही गई। इसमें समस्या यह है कि कोई विद्यार्थी कहीं थोड़ा सा त्रुटि भी कर दे रहे हैं तो उनका फिर से आवेदन करना है, फिर से जब आवेदन कर रहे हैं तो वह पंद्रह सौ रिटर्न नहीं आ रहा है। आयोग को इस पर विचार करना चाहिए। कोई व्यक्ति अगर देख रहे हैं तो इस पर जरूर संज्ञान ले। अब रही बात इसका क्या होगा, तो ये जो आंतरिक बहाली है इनका भी एग्जाम होगा, लेकिन इनका एग्जाम अलग से होगा, इनका एग्जाम इसमें नहीं होगा, इनका एग्जाम अलग से होगा। इनका प्रमोशन के लिए अलग अलग सब कुछ दिया गया है, अलग कैटेगरी वाइज दिया गया है। आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, बिजली कंपनी में 533 पदों पर आंतरिक बहाली होगी। इस पदों को Bihar state power holding company एवं इनकी अनुषंगिक कंपनी में कार्यरत कर्मी से ही परीक्षा के आधार पर भरा जाएगा। इसको लेकर एक, एक नवंबर से 15 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन मांगा जाएगा। Bihar state power holding company ने बताया कि आंतरिक बहाली को लेकर सहायक अभियंता के अंठावन पद, कनीय अभियंता के लिए 214 पद और कर, यहाँ पे क्लर्क के लिए कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क जो है उनके लिए एक डेढ़ सौ पद होगा। अभ्यर्थी अपनी शैक्षणिक योग्यता एवं अर्हता के अनुरूप इस आवेदन कर सकते हैं। तो वैसे विद्यार्थी जो आवेदन फ्रेशर वाले हैं, जो पहली बार आवेदन करेंगे, वह ये न सोचे कि आपका नवंबर तक है, नवंबर तक आपका नहीं है, आपका कल तक लास्ट डेट है, आप जरूर आवेदन कर लें। और आवेदन करते समय सब कुछ बताया गया है कि आप ये ध्यान रखें कि किसी भी प्रकार का कोई त्रुटि ना हो, किसी भी प्रकार का कोई गलती ना हो। अब रही बात, लगातार विद्यार्थी ये जानना चाह रहे हैं कि जो ताती तत्वा वाले हैं उनका क्या होगा, जो गलती किए उनका क्या होगा, जो दोबारा नहीं भरे, एग्जाम कब होगा, exam date को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन है। तो लास्ट नवंबर तक लग रहा है कि आपका एग्जाम हो सकता है। अभी आपसे मैं बता दूं, ये पंद्रह कल तक जब आप आवेदन करेंगे सब कुछ होगा, उसके बाद हर एक आप जो आवेदन किए हैं उसकी जांच होगी, जांच परख देखा जाएगा। अब इस बार कितना आवेदन आया, एक एक डाटा मैं कल आपको बताऊंगा, उस पर काम कर रहा हूं, किस तरीका से टोटल बात आपको बताई जाएगी। एग्जाम का नवंबर मान के चलिए। और यदि आपको लगे किसी प्रकार का कोई सुझाव तो वो ये आपके लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए है, वो आवेदन करेंगे। और आपका आवेदन कल लास्ट डेट है, कल जो नहीं किए हैं वो जरूर कर लेंगे। और एक समस्या आ रहा था, बहुत सारे लोग हमको कॉल कर रहे थे, बहुत सारे लोग हमको पूछ रहे थे कि सर जो हम आवेदन किए हैं या आवेदन किए हैं उस समय का आपके पास आय, जाति, निवास सब कुछ होना चाहिए। भले ही ये सितंबर अक्टूबर में आवेदन, सॉरी सितंबर तक आवेदन चल रहा है, सॉरी अक्टूबर तक आवेदन चल रहा है, लेकिन आपका वही उसी समय का मार्च वाला जो डेट था वही मांगा गया है। इसको लेकर आप और क्या जानना चाहते हैं, कल तक मैं सब कुछ क्लियर कर दूंगा, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके, आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। जय हिंद।